गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Dr. Durgesh Nandani. आज के इस लेक्चर में हम अध्ययन करेंगे शैवालों के विभिन्न प्रकार के आवास के बारे में। तो जैसा कि हमें जानकारी है, जो शैवाल होती हैं वो मुख्यतः जल अथवा जल युक्त नमी वाले स्थानों पर पाई जाती हैं, लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसे आवास स्थान होते हैं जहाँ पर कि शैवाल जो होती है वो सर्वाइव कर सकती है। तो आवास के आधार पर जो शैवाल होती हैं उन्हें तीन अलग-अलग समूहों में विभक्त किया गया है, जिसमें सबसे पहला जो प्रकार है वो है जलीय आवास, यानी कि पूरी तरह जल में पाई जाने वाली Algae. और दूसरा जो आवास है वो है स्थलीय आवास, यानी कि, अ, ज़मीन की सतह पर पाई जाने वाली Algae, जो कि, अ, जल, अ, यानी कि पोखर या तालाब के समीप की जो, अ, नम भूमि होती है वहाँ पर पाई जाती हैं। और तीसरा जो प्रकार होता है वो होता है असामान्य आवास, यानी कि न तो वो जल में पाई जाती है Algae और न ही वो स्थल में पाई जाने वाली हो-, Algae होती है, वो असामान्य आवास में पाई, में पाई जाती हैं। तो सबसे पहले अगर हम जलीय आवास की बात करें तो जल जो होता है वो मुख्यतः दो प्रकार का होता है, एक होता है अलवणीय जल और दूसरा होता है लवणीय जल। अलवणीय जल यानी कि उसमें सॉल्ट्स या लवण नहीं है, तो इस तरह का जो जल होता है वो नदी, नालों, तालाब, पोखर में पाया जाता है। जबकि जो लवणीय जल है यानी कि जिसमें कि सॉल्ट्स पाए जाते हैं, तो इस तरह का जो जल होता है वो समुद्र में पाया जाता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले पढ़ेंगे अलवणीय जलीय आवास में पाई जाने वाली Algae के बारे में। अलवणीय जल भी दो प्रकार का होता है। पहला जो प्रकार है जिसे हम कहेंगे स्थिर जल और दूसरा प्रकार है प्रवाही जल। तो स्थिर जल जो होता है वो, अ, तालाब, गड्ढों व पोखर में पाया जाता है, जबकि प्रवाही जल जो होता है वो नदी और झरनों में पाया जाता है। तो यहाँ पे अगर हम स्थिर जलीय आवास की बात करें यानी कि स्टिल वाटर हैबिटेट की बात करें तो इसमें क्लोरोफाइसी के कुछ सदस्य जैसे कि उडोगोनियम व कारा को सम-, सम्मिलित किया गया है तथा मिक्सोफाइसी के कुछ सदस्य जैसे कि रिवुलेरिया, ग्लियोट्राइका, इन सभी शैवाल को स्थिर जलीय आवास में रखा गया है। प्रवाही जलीय आवास यानी कि बहने वाले जल में पाए जाने वाली हैबिटेट की बात करें तो यहाँ पे जो शैवाल होती है वो इस तरह की होती है कि वो अपने आप को पानी, चट्टान से या ज़मीन की सतह से चिपका कर रखती है, जिससे कि वो प्रवाही जल के साथ बहकर दूसरे स्थान पर ना चली जाए। तो इसमें जो शैवाल आती हैं वो हैं यूलोथ्रिक्स व क्लेडोफोरा। ये जो शैवाल हैं वो प्रवाही जलीय आवास के एग्जाम्पल हैं।
अब हम बात करेंगे लवणीय जलयुक्त आवास यानी कि समुद्री आवास में पाई जाने वाली Algae के बारे में। तो समुद्री जो Algae होती है वो अधिकतर फियोफाइसी व रोडोफाइसी की सदस्य होती हैं। फियोफाइसी का मेंबर है एक्टोकार्पस और रोडोफाइसी का मेंबर है पॉलीसाइफोनिया, जो कि समुद्र में पाई जाती हैं Algae. और इन दोनों ही Algae के बारे में हम आगे के अपने जो अध्याय हैं उसमें बहुत ही डिटेल में अध्ययन करेंगे। तीसरा जो जलीय आवास है वो है गर्म जलयुक्त आवास, यानी कि गर्म पानी के ऐसे झरने जिनका जो तापक्रम है वो 80 डिग्री या उससे अधिक है। तो इस तरह की जो Algae आवास होते हैं वहाँ पर साइनोफाइसी के कुछ सदस्य ग्रो करते हैं। एग्जाम्पल है फॉर्मीडियम तथा साइटोनेमा। ये तो था हमारा जलीय आवास के बारे में। अब हम देखते हैं कि जो दूसरा आवास है वो है स्थलीय अथवा वायवीय आवास। तो यहाँ पे स्थलीय आवास में उन शैवालों को शामिल किया जाता है जो ज़मीन की सतह पर अथवा ज़मीन के अंदर भी पाए जाते हैं। और ये ज़मीन की सतह पर पाई जाने वाली जो Algae होती है वो ज़मीन के अंदर कैसे जाती है, तो जैसे मान लो अगर समुद्र वो नदी या ना तालाब के किनारे की गीली ज़मीन है, वहाँ पर कोई जानवर जा रहा है या किसी तरह का कोई मूवमेंट हुआ है, तो उसकी वजह से वो Algae प्रेशर के कारण ज़मीन के अंदर धंस जाती है और फिर वो वहीं पर ग्रो करने लग जाती है। तो स्थलीय आवास में पाई जाने वाली जो Algae होती हैं वो उनमें क्या खासियत होती है, वो ये होती है कि ये शुष्क अवस्थाओं को सहने में सक्षम होते हैं। जबकि जलीय आवास में पाई जाने वाली Algae जो पूरी तरह से जल में पाई जाती है, तो इन्हें जैसे ही हम जल से बाहर निकालेंगे ये ग्रो नहीं कर पाएंगी। लेकिन स्थलीय आवास वाली जो Algae है वो पानी में भी ग्रो कर सकती है और मिट्टी में भी ग्रो कर सकती है। और ये जो Algae होती है ये वायुमंडल से CO2 ग्रहण करते हैं। इसके अलावा ये जो Algae होती है वो अम्लीय तथा क्षारीय दोनों प्रकार की भूमि में वृद्धि करने में सक्षम होती है। तो अब बात करते हैं हम सतही स्थलीय आवास के बारे में। यानी कि स्थलीय आवास भी दो प्रकार का है, एक तो है सतही और दूसरा है भूमिगत। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सतही स्थलीय आवास के बारे में, यानी कि ऐसी Algae जो ज़मीन की सतह के ऊपर या गीली मिट्टी की सतह के ऊपर पाई जाती हैं। तो इस तरह की जो Algae होती है उन्हें सेपोफाइट्स कहा जाता है और इनमें एग्जाम्पल हैं क्लोरोफाइसी के सदस्य क्लेमिडोमोनास और उडोगोनियम तथा जेंथोफाइसी के सदस्य वाउचेरिया और साइनोफाइसी के सदस्य नॉस्टॉक। ये सभी कहाँ पर पाए जाते हैं? ज़मीन की सतह के ऊपर पाए जाते हैं।
दूसरा जो भूमि आवास है, स्थलीय आवास है, वो है भूमिगत आवास, यानी कि ज़मीन की सतह के नीचे। तो ये कैसे किसी जानवर के पैर द्वारा या फिर किसी और वजह से ये ज़मीन के अंदर पहुँच जाते हैं। भूमिगत आवास में पाई जाने वाली जो Algae होती है वो प्रतिकूल दशाओं को सहने में काफ़ी सक्षम होती हैं और इस तरह की जो शैवाल होती हैं उन्हें गूढ़ोद्भिद या क्रिप्टोफाइट्स कहा जाता है। इसमें शामिल किया गया है, यानी कि इस तरह के आवास में जो Algae पाई जाती हैं उसके एग्जाम्पल हैं साइनोफाइसी के सदस्य जैसे कि नॉस्टॉक व एनाबिना तथा क्लोरोफाइसी के सदस्य जैसे कि क्लोरेला। ये जो क्लोरेला शैवाल होती है ये बहुत ही महत्वपूर्ण शैवाल होती है क्योंकि ये शैवाल अधिकतर जो साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स होते हैं वहाँ पर काम आती है। अब हम बात करेंगे वायवीय आवास के बारे में, यानी कि ऐसी Algae जो आ, हवा में या वायुमंडल के संपर्क में ज़्यादा है। तो इस तरह की जो Algae होती है वो पेड़ पौधों के तनों पर पाई जाती है या पत्तियों पर चिपकी हुई अवस्था में पाई जाती है और इसके एग्जाम्पल हैं साइटोनिमा व क्रूकोकस। तीसरा है, अभी हमने पढ़ा स्थलीय आवास के बारे में, इससे पहले हम जलीय आवास के बारे में पढ़ चुके थे। अब हम पढ़ेंगे असामान्य आवास, यानी कि जो तीसरा और अंतिम प्रकार है उसके बारे में। तो असामान्य जो आवास है उसमें किन किन प्रकार के आवासों को शामिल किया गया है। तो सबसे पहला असामान्य आवास है वो है बर्फ से आच्छादित आवास, यानी कि ऐसी जगह जहाँ पर पहाड़ी की चोटियाँ जो कि वर्ष के अधिकांश समय तक बर्फ से ढकी रहती हैं। यहाँ पर क्लोरोफाइसी व साइनोफाइसी के कुछ सदस्य जो होते हैं वो बर्फ के अंदर भी ग्रो कर सकते हैं और इन शैवालों को हिम शैवाल या क्रायोफाइट्स कहा जाता है। और बर्फ़ जिस तरह की, की बर्फ़ है उसके कलर को देखकर भी हम कई बार ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ पर कौन सी Algae हो सकती है। जैसे कि अगर बर्फ़ लाल रंग की दिखाई दे रही है तो एग्जैक्टली वहाँ पर क्लेमिडोमोनास निवेलिस की जाति का निवास स्थान है। इसके अलावा जो एकाइलोनिमा Algae है उसकी वजह से बर्फ़ का कलर भूरा हो जाता है, या फिर क्लेमिडोमोनास येलोस्टोनेंसिस जिसकी वजह से ये जो बर्फ़ होती है वो हरे पीले रंग की दिखाई देती है। इसी तरह से प्रोटोडर्मा व नॉस्टॉक इन दोनों की वजह से भी जो बर्फ़ होती है वो हरे पीले रंग की दिखाई देती है। अब हम बात करेंगे दूसरे प्रकार का असामान्य आवास जो कि बहुत ही उच्च तापयुक्त आवास है। इससे पहले हमने पढ़ा था बर्फ़ वाला आवास, यानी कि जहाँ पर टेम्परेचर बहुत ही कम है और यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि अस्सी पचासी डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा है। तो इस तरह के आवास में गर्म जल वाले जो झरने होते हैं उन्हें शामिल किया जाता है। और यहाँ पर जो शैवाल होती हैं उन्हें थर्मोटाइप या जलोत्पन्न कहा जाता है और इसमें मैस्टिगोक्लेडस तथा फॉर्मिडियम जो शैवाल होती है उन्हें शामिल किया गया है। तीसरा असामान्य आवास है लवण युक्त आवास, यानी कि एक तो होता है लवणीय जल वाला आवास जैसे कि समुद्र में पाया जाने वाला है, और दूसरा है ऐसा आवास जहाँ पर कि जल की सांद्रता इतनी अधिक है कि सब तरफ जैसे कि सॉल्ट ही सॉल्ट जम जाता है। तो इस तरह का जो आवास होता है वो सेलाइन हैबिटाट कहलाता है और इस तरह के हैबिटाट में उत्पन्न होने वाली जो शैवाल होती हैं उन्हें लवण जलोत्पन्न यानी कि हेलोफाइट्स कहा जाता है। और इसमें यूलोथ्रिक्स फ्लाका तथा स्पाइरुलिना ये जो दो शैवाल शैवाल हैं वो सेलाइन हैबिटाट में पाई जाती हैं। तीसरा जो असामान्य आवास है वो शैल या रॉक यानी कि चट्टानों पर पाई जाने वाली एल्गी। तो चट्टानों पर पाई जाने वाली जो एल्गी होती हैं उन्हें लिथोफाइट्स या प्रस्तरोपण कहा जाता है। और लिथोफाइट्स जो होते हैं उसमें डाइटम्स और क्लेडोफोरा जो कि क्लोरोफाइसी का क्लेडोफोरा जो कि फियोफाइसी का मेंबर है, इन दोनों को शामिल किया गया है और ये रॉक पे यानी कि चट्टानों पर अपने आप को सर्वाइव करने में सक्षम होती हैं। अगला जो असामान्य आवास है वो है जंतु शरीर, यानी कि कुछ शैवाल जो होती हैं वो ऐसी होती हैं वो जंतुओं के बाहरी आवरण पर अथवा शरीर के भीतर अपना आवास बनाती हैं, यानी कि जंतुओं के शरीर के अंदर या बाहर दोनों में से किसी आवा किसी भी जगह पर वो अपने आप को स्थिर कर सकती हैं, जैसे कि क्लेडोफोरा क्रिस्पेटा। तो ये जो शैवाल है वो स्नेल जो होता है या घोंघे घोंघा घोंघा जिसे बोलते हैं, उनके बाहरी खोल या आवरण पर अपने आप को स्थिर कर लेती हैं और जहाँ जहाँ पर भी वो स्नेल मूवमेंट करता है वहाँ वहाँ पर वो शैवाल भी मूवमेंट करती है। दूसरा प्रकार, दूसरा एग्जाम्पल है क्लोरेला। ये जो क्लोरेला शैवाल है वो हाइड्रा नाम का जो जीव है उसके शरीर के अंदर पाई जाती है। इसी तरह से ऑसिलिटोरिया, ऑसिलिटोरिया जो शैवाल है वो मनुष्य मनुष्य घोड़ों व गाय की आहार नाल में पाई जाती है। तो ये थी जंतु शरीर के अंदर अथवा उनकी सतह पर पाए जाने वाले शैवाल के एग्जाम्पल। नेक्स्ट प्रकार है पादप शरीर के ऊपर पाई जाने वाली एल्गी। तो पादप शरीर के ऊपर पाई जाने वाली एल्गी में सबसे पहला प्रकार है कोलियोकीट व यूलोथ्रिक्स। तो ये सामान्य जलीय आवास में पाई जाती है, बस अपने आप को स्थिर रखने के लिए ये किसी दूसरे पौधे के ऊपर अपने आप को चिपका लेती हैं।
इसी तरह से फाइकोपेल्टिस एपीफाइटोन, ये जो Algae होती है ये बड़े वृक्ष की पत्तियों पर अपने आप को चिपका लेती है और एज ए एपीफिलोफाइट यानी कि उसकी पत्तियों के ऊपर ग्रो करती है, इसीलिए इसे अधिपर्णोत्पन्न शैवाल भी कहा जाता है। इसी तरह से एपीफ्लो फ्लियोफाइट यानी कि अधिशल्कोत्पन्न, यानी कि पेड़ के तनों पर, पेड़ के तनों पर जो छाल है उस छाल के बीच बीच में जो अवकाश होता है वहाँ पर जो शैवाल पाई जाती है उन्हें अधिशल्कोत्पन्न या एपीफ्लियोफाइट्स कहा जाता है और इसका एग्जाम्पल है साइटोनीमा। अब हम बात करेंगे कोलियोकीट नाइटेलेरम की। कोलियोकीट नाइटेलेरम जो शैवाल है वो नाइटेला के अंदर की सतह पर उपस्थित होती है, इसीलिए इसका नाम ही उसके आवास के आधार पर नाइटेलेरम रखा गया है। इसी तरह से एनाबीना व नॉस्टॉक यानी कि जो साइनोफाइसी के सदस्य हैं ये एजोला, एंथोसिरोस व साइकस आदि के उत्तकों में आ, अंदर कोशिका के अंदर प्रवेश करके वहाँ पर अपने रहने के लिए आवास स्थान बना लेती हैं। सबसे अंतिम जो प्रकार है जो कि असामान्य आवास में शामिल किया गया है जिसे, वो है परजीवी, यानी कि ऐसी Algae अभी तक जो प्रकार थे हमने देखा कि जंतु के ऊपर पाई जाने वाली या पादप के ऊपर पाई जाने वाली जो Algae है, तो ये जो Algae है वो आ, अपना जो होस्ट पादप है या होस्ट एनिमल है उसको नुकसान नहीं पहुंचाती है। लेकिन परजीवी के रूप में पाई जाने वाली जो शैवाल होती है तो वो अपने होस्ट को यानी कि जिस पौधे के ऊपर या जिस एनिमल के ऊपर वो लगी हुई हैं तो उसको वो नुकसान पहुंचाती है। तो इसमें एग्जाम्पल है सिफेल्यूरोस, ये चाय, कॉफ़ी, आम आदि की पत्तियों पर परजीवी के रूप में पाई जाती है और इसकी वजह से ये जो चाय या कॉफ़ी का जो पेड़ होता है वो मुरझाने लगता है और सूखने लगता है। तो इस प्रकार हमने आज के इस लेक्चर में ये देखा कि जो Algae है वो किस किस तरह से अलग-अलग आवास में अपने आप को रखने में या सर्वाइव करने में सक्षम होती हैं।